इस्तिती आप देख भी रहे होंगे, यहाँ पूरी तरह से शान्ती है, कहतियार के रूप में फोर्स लगा हुआ है, और इसलिए लगा हुआ है कि कोई शरार्थी या कुराफाती तत्थ हुआ है, इसमें अपने नापाक मस्दूबों को अंजाम न दे सके, बाकी सभी कम्यू है, उन्हीं की गिरफतारी हो रही है, या की जाएगी, जो वास्तों में शामिल है, और जो हाड क्रिमिनल्स हैं, ऐसे लोग जो इनको उकसाया गया नबालिग हैं, उन पे हम विचार करेंगे, अगर वो खराब परबढ़ती के नहीं होंगे, तो उन पे ध्यान दिया कर निर्णे लिया जाएगा, लेकिन गिरफतारियां हाड कोर क्रिमिनल्स की होंगी, इन्होंने साजी सरचा है, इन्होंने उकसाया है चोटे-चोटे बच्चों को, उनकी होंगी, और पहचान क्या धार पर हम आगे के कारवाई करेंगे, कितना मुख्य बात मुझे कहना था शुकि आप लोगों का उजरारिष था कि मैं कुई बोलू अभी तक किसी बेकश्चूर आधमी का गिरफतारी नहीं होगा, उसमें कोई कारवाई नहीं होगा, समी लोगों से अपील है, कि अपना-पना काम करें, जारी करें, कि कोई दिक्षत किसी को नहीं आने पाएग गी साथी साथ आपको ये भी कहना है कि हम अपना होमवर्क भी कर रहे हैं ताकि आने वाले समय में भी कोई इसमें पुराफाती कोई गलत काम ना कर पाए और किसी भी वेकसूर की गिरफतारियत में नहीं की जाएगी संबाद हमारा बहुत बड़ा अस्त्र है संबाद बादशीत स पहले भी था जब घट्ना हो रही थी उस वक्त भी हमें काफी समझाया बुझाया और ये समझाने बुझाने की प्रक्रिया जारी रहेगी इसमें कोई रोक ने लगाई जाएगी आज भी हमारा प्रयास है कि सभी थानों पर मीटिंग की जाएगी जिलास्तर पे भी बच्चों के भविस्ट के लिए आम जनता के भविस्ट के लिए और जिले में शांती सवहात बनाये रखने के लिए संबाज की प्रक्रिया हमारी आगे भी जाई रहे हैं। पहले गोपने रोप से पुलिस कारवाई करेगी अभी पोस्टर इत्याद लगाने का कोई इरादा प्रिस करेगी।